अगर हार्मोन्स की समस्या हो, देखिए वैसे तो हार्मोन्स का जो स्वामी होता है, रसायन का जो मालिक है शरीर में, वो मरकरी है, बुध है, लेकिन चंद्रमा और बुध का गहरा संबंध है। शास्त्र कहते हैं कि बुध जो है वो चंद्र की संतान है, इसलिए चंद्रमा और बुध के बहुत सारे गुण मिलते जुलते भी हैं। खासतौर से महिलाओं के शरीर में चंद्रमा का एक बड़ा वाइटल रोल होता है। जो उनका मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है वो चंद्रमा से डायरेक्टली कनेक्टेड होता है, चंद्रमा के घटने से और चंद्रमा के बढ़ने से। इसलिए चंद्रमा वाले पार्ट पे महिलाओं को अक्सर हार्मोन्स की प्रॉब्लम हो जाती है। चंद्रमा कमजोर होगा तो हार्मोन्स की समस्या महिला को जरूर होगी, निश्चित होगी। उसके जो पीरियड्स हैं, मेंस्ट्रुअल साइकिल है, वो बिल्कुल रेगुलर नहीं रहेगी अगर चंद्रमा कुंडली में कमजोर होगा, वीकर साइड में होगा। क्या करना चाहिए अगर ऐसा है? रात में कांच के गिलास में, कांच की कटोरी में चार पांच बादाम भिगा दें और सुबह उठ करके ब्रश करने के बाद इन चार पांच बादाम को चबा चबा कर आपको जरूर खाना चाहिए। दूसरा, सोमवार के दिन उपवास रखिए और सोमवार के दिन सिर्फ फल खाइएगा। जब उपवास रखिएगा तो जल पीजिएगा, फल खाइएगा, जूस पीजिएगा। अब ये नहीं कि आप उपवास हैं तो आप कुछ भी खा रहे हैं, कुछ भी पी रहे हैं, आप शाम को चावल भी खा रहे हैं, आलू की सब्जी भी खा रहे हैं और आप कह रहे हैं कि ये उपवास है, ऐसा नहीं। फल और जल के माध्यम से आप सोमवार का उपवास रखिए और एक चांदी का चौकोर टुकड़ा बनवा लें, इसको चांदी की चेन में गले में धारण करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। चंद्रमा की वजह से अगर हार्मोन्स की समस्या है तो वो समस्या दूर हो जाएगी। अगर आपको मानसिक तनाव है या डिप्रेशन है, चंद्रमा अगर कुंडली में खराब होगा, याद रखिए खराब होगा तो मानसिक तनाव या डिप्रेशन पैदा करेगा। कमजोर होगा तो मन परेशान तो होगा लेकिन डिप्रेशन नहीं होगा। चंद्रमा जब दूषित होगा, चंद्रमा जब खराब होगा तो डिप्रेशन वाले पार्ट की संभावनाएं बढ़ेंगी। और चंद्रमा जब शनि की वजह से खराब होता है तो ये डिप्रेशन व्यक्ति को सुसाइड तक भी ले जाता है या व्यक्ति को लंबे समय तक एंटी डिप्रेसेंट, डिप्रेशन की दवाइयां खानी पड़ती हैं।
अगर चंद्रमा की वजह से आपको मानसिक बीमारी है या डिप्रेशन की समस्या परेशान कर रही है तो क्या करेंगे? एकादशी का उपवास हर हाल में रखें। एकादशी की तिथि ऐसी तिथि है जिस दिन चंद्रमा सर्वाधिक एक्टिव होता है और वहां से वो शरीर के जल तत्व पर असर डालना शुरू करता है। एकादशी से लेकर पूर्णिमा तक गहरा असर डालता है। इसीलिए जब आप एकादशी का उपवास रखते हैं, व्रत रखते हैं, तो चंद्रमा का जो प्रभाव है, चंद्रमा का जो इंपैक्ट है, वो आपके ऊपर उतना ज्यादा नहीं पड़ता है। और जब आप एकादशी का उपवास रखें तो उस दिन केवल जलीय आहार ग्रहण करें, लिक्विड डाइट लें। एकादशी का व्रत रखने में केवल फल का रस पी लें, नींबू पानी पी लें, पानी पी लें, दूध पी लें, केवल लिक्विड आहार ग्रहण करेंगे। और अगर आपको डिप्रेशन की संभावना है, समस्या है, प्रॉब्लम है, तो भोजन में दूध और दूध से बनी हुई चीजों का प्रयोग करें, जैसे छाछ पिएं, दही खाएं, पनीर खाएं, दूध पिएं, दूध की मिठाई खाएं। दूध से बनी हुई चीजों का अगर आप प्रयोग करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और अगर आपको डिप्रेशन की समस्या है तो चंद्रमा के सामने ओम श्रांग श्रीं श्रौंग सह चंद्रमसे नमः, ओम श्रांग श्रीं श्रौंग सह चंद्रमसे नमः, इस मंत्र का रात के समय में जप करें। अपनी बालकनी में या छत पर ऐसी जगह बैठें जहां से चंद्रमा आपको दिख रहा हो, और वहां पर बैठ करके इस मंत्र का अगर आप 108 बार जप करें तो इससे डिप्रेशन में, अवसाद में निश्चित रूप से जल्दी सुधार होता है। वैसे तो जो न्यूरो प्रॉब्लम है उसका जिम्मेदार होता है शनि, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि बच्चों को कम उम्र में एपिलेप्सी की, जिसको मिर्गी कहते हैं, इसकी समस्या भी हो जाती है। किसी भी व्यक्ति के ऊपर चंद्रमा सबसे ज्यादा असर डालता है। एक साल से लेके बारह साल की अवस्था में चंद्रमा सबसे ज्यादा आपकी जिंदगी को प्रभावित करता है। और अगर चंद्रमा खराब हो तो बच्चों को छोटी उम्र से ही एपिलेप्सी की या मिर्गी की समस्या हो जाती है।